उधारण छे सरल कीजिए दोबटा पांच की घात रिध तीन गुडित 45 बटा चार की घात रिध दो हमें 2 बटा 5 का घात रिन 3 गुणीत 25 बटा 4 का घात रिन 2 को सरल करना है सबसे पहले हम यहाँ पे 25 को 5 गुणीत 5 में तोड़ेंगे और 4 को 2 गुणीत 2 में तोड़ेंगे तो इसे हम कोश्टक में वैसी लिखेंगे 2 बटा 5 का घात रिन 3 गुणीत 25 को हम लिखेंगे 5 गुणीत 5 बटा 4 को हम लिखेंगे 2 गुणीत 2 का घात रिन 2 बराबर 2 बटा 5 का घात रिन 3 वैसे ही लिखेंगे और 5 गुणीत 5 को हम घात में लिखेंगे तो यह बनेगा 5 का घात 2 बटा 2 का घात 2 का घात रिन 2 बराबर रिन आत्मक घात को धनात्मक में बदलने के लिए दो बटा 5 का घात 3 गुणीत अब रिनात्मक घात को धनात्मक में बदलने के लिए कोश्टक के अंदर वाली जो है हमारे पास उसे हम अंश को हर में और हर को अंश में ले जाने पर यह हो जाएंगा दो का घात 2 बटा 5 का घात 2 तो हमारा जो घात रिनात्मक था वहाँ धनात्मक बन जाएंगा तो यहाँ पर हमने घातांग का नियम लगाया है कि एका घात रिन एम बराबर एक बटा एका घात एम बराबर अब हम 5 बटा 2 कोश्टक को कहीं खोलेंगे तो घात जो है अंश और हर में दोनों और बट जाएंगा तो यह हो जाएंगा 5 का घात 3 बटा 2 का घात 3 गुणित उसी प्रकार से पुना जो हमारा कोश्टक के भार जो घात है जब कोश्टक खोलेंगा तो घात जो है अंश और हर में दोनों में गुणा हो जाएंगा तो यह हो जाएंगा 2 का घात 2 बटा का घात 2 बटा 5 का घात 2 का घात 2 हमने यहाँ पे घातांक का नियम लगाया है A बटा B का घात M बराबर 5 का घात 3 वैसे ही लिखेंगे बटा 2 का घात 3 गुणित 2 का घात घात जो है जब कोश्टक खुलेंगा तो यह दोनों आपस में गुणा हो जाएंगा तो 2 गुणित 2, 4 बटा 5 फिर जब कोश्टक खुलेंगा तो यह दोनों घात की घात में गुणा होंगा और दो दुनी चार होंगा तो यहाँ पे हमने घातांग में घातों की घात का नियम लगाया है चुकि हम जानते हैं कि एका घात M का घात N बराबर एका घात M गुरित N होता है अब हम इसे अगले प्रिष्ट में देखेंगे 5 का घात 3 बटा 2 का घात 3 गुरित 2 का घात 4 बटा 5 का घात 4 बराबर हम यहाँ लिखेंगे तीन बात चार गुणित दो का गात चार बटा दो का गात तीन बराबर यहां पे बटे में भाग में पांच अधार एक है तो हम पांच को एक बार लिखेंगे अधार को और अंशर हर की घात को घटा देंगे 3 रिन 4 गुनित 2 का घात घात को फिर से हम घटाएंगे 4 रिन 3 चुकि हम जानते हैं कि घातांग में एक घात M बटा एक घात N बराबर एक घात M रिन N होता है बराबर पांच का घात 3 रिन 4 बराबर रिन 1 गुनित 2 का घात 4 रिन 3 बराबर 1 बराबर रिनात्मक घात को हम धनात्मक में बदलने के लिए पांच का घात रिनेक को एक बटा पांच का घात एक लिखेंगे गुनित दो का घात एक बराबर तो हमने यहाँ पे नियम लगाया है घातांका एक घात रिन एम बराबर एक बटा एक घात एम बराबर एक गुणित दो बराबर दो बटा पांच का घात एक बराबर पांच यहां उधारण का हल है